Hello everyone, good afternoon and welcome to Infinity Learn by Shri Chaitanya. आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ body fluids and circulation chapter को। ये जो आपका चैप्टर है ये class 11 में ह्यूमन फिजियोलॉजी का चैप्टर है। इसी में हमने कल डिस्कस किया था ब्रीदिंग एंड गैसियस एक्सचेंज। आज हम डिस्कस करेंगे body fluid and circulation. अगर हम पूरी ह्यूमन फिजियो की आपकी वेटेज की बात करें neet में तो इसका काफी ज्यादा वेटेज है। आपको पूरा ह्यूमन फिजियोलॉजी काफी अच्छे से तैयार करना है क्योंकि ऑलमोस्ट 21 टू 22% जो आपका वेटेज आता है neet में वो केवल ह्यूमन फिजियो की यूनिट से आता है। तो स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेशन को। उससे पहले आपको क्या करना है, अपने पास एनसीईआरटी बुक को लेके बैठना है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट लगे उसको एनसीईआरटी में मार्क करना है, राइट। सो स्टार्ट करते हैं सेशन को बेटा। सबसे पहले अपने फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्या लिखा है आपको यहाँ पे। Granulocytes are formed in. Granulocytes आप सबने पढ़ी होगी, they are the part of the WBCs, right. Granulocytes क्या है, आपको एक छोटी सी हिंट हमने दे दी कि वो क्या है आपकी, they are the part of the WBCs। तो ये जो आपकी ग्रेन्युलोसाइट्स है इनका फॉर्मेशन कहाँ होता है? ये थाइमस में फॉर्म होगी या ये किडनी में फॉर्म होगी या ये बोन मैरो में बनेगी या फिर ये आपकी लीवर में प्रोड्यूस होगी। तो जो आपकी ग्रेन्युलोसाइट्स है इनका फॉर्मेशन कहाँ होता है? ओके, यस, uh, प्रिया, यस बच्चा, कहाँ होता है? जो आपकी ग्रेन्युलोसाइट्स है, जो आपकी आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है, प्लेटलेट्स है, सबका फॉर्मेशन कहाँ होता है? They will produce in the bone marrow. सब कहाँ बनेगी? आपकी बोन मैरो में बनेगी। ग्रेन्युलोसाइट में आप कौन सी सेल को लेके चलते हो? You will take your more, यहाँ पे आप किसको लेके चलोगे? You will take your neutrophils. इसके अलावा और क्या आ जाएगी आपकी? You will also take the example of the acidophils and इसके अलावा क्या आएगा आपका यहाँ पे? Basophils. So they all will be formed in the bone marrow. जितनी ब्लड सेल्स हैं, जितना ब्लड है, all will be produced in the bone marrow, right? Now next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या पूछा है? Which of the following formed element activate the plasma clotting factors? Question में क्या पूछा है कि कौन सा फॉर्म्ड एलिमेंट है आपका जो प्लाज्मा क्लॉटिंग फैक्टर को आपका एक्टिवेट करेगा? वो आपका लिम्फोसाइट करेगा या वो एरिथ्रोसाइट होगा या ल्यूकोसाइट होगा और इट इज योर थ्रोम्बोसाइट। कौन सा ऐसा फैक्टर है जो आपकी प्लाज्मा क्लॉटिंग फैक्टर्स को एक्टिवेट करने वाला है? सो यस बच्चा, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा होगा आपका यहाँ पे? That will be the thrombocytes. Erythrocytes तो क्या है? They are the RBCs. Leukocytes is your WBC and lymphocyte तो क्या करेगी आपका इम्यून रिस्पॉन्स में हेल्प करेगी। So here your example will be the, your answer will be the thrombocytes. Yes बच्चा, बिल्कुल सही है आप लोगों का आंसर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्या पूछा है क्वेश्चन में आपको? Hardening of the arteries due to the deposition of cholesterol is called as. कि जो आपकी आर्टरीज है अगर उसमें हार्डनिंग हो जाए कोलेस्ट्रॉल के डिपोजिशन की वजह से तो उसको आप क्या बोलोगे, कौन सा डिसऑर्डर बोलोगे, कौन सी डिजीज बोलोगे बेटा? वो आपकी थ्रोम्बोसिस होगी या फिर वो आपकी एथेरोस्क्लेरोसिस होगी या इट इज योर राइनिटिस या फिर आपका एंजाइना होगा। कौन सा डिसऑर्डर होगा, कौन सा डिजीज होगा? सो, uh, यस बच्चा, यस, uh, टेक, राइट, यस बेटा आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। इसको आप क्या बोलते हो? That is called as the atherosclerosis. Yes, uh, Priya, basically जो आपकी कोरोनरी आर्टरी है उसमें क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल का डिपोजिशन हो जाता है, जिसकी वजह से जो आपका ब्लड फ्लो है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। यस कविता, क्या होगा बेटा आपका यहाँ पे? B one will be your correct answer, right. Now next question को देखते हैं, क्या पूछा है क्वेश्चन में आपसे। Lymph ultimately release the absorb substances into. आपका जो बॉडी फ्लूइड वाला चैप्टर है बेटा, दो तरीके का circulatory system गिवन है आपके पास, आपका ब्लड वाला एज वेल एज आपका लिम्फेटिक circulatory system. तो आपका जो lymph है वो आपका अल्टीमेटली कहाँ जाएगा? वो आपके वेन्स में जाएगा और वो आपके lymph नोड्स में जाएगा या फिर लिम्फेटिक कैपिलरी में जाएगा या फिर लिम्फेटिक डक्ट में जाएगा। बेटा क्या बोला है? अल्टीमेट रिलीज बोला है, एंड बोला है। हर कोई सी ऑप्शन क्यों लेके चल रहा है? आपने क्या बोला है बेटा? क्वेश्चन एक बार वापस से ढंग से पढ़ो। क्या बोला है? अल्टीमेट रिलीज बोला है कि जो आपका लास्ट है, लास्ट ही वो कहाँ जाने वाला है, lymph लास्ट में कहाँ जाता है? तो बेटा lymph लास्ट में कहाँ जाएगा? आपके वेन्स में जाएगा। वो किसके अंदर जाता है? वेन्स में जाता है। जो लिम्फेटिक कैपिलरीज है वो तो क्या करती है, एब्जॉर्प्शन में हेल्प करती है। वो जो लिम्फेटिक कैपिलरी है वो आगे जाके lymph को किसमें ट्रांसफर करती है? आपके वेन्स में करती है, ताकि वो किसमें जाए, वापस से आपके हार्ट में जाए, ठीक है। सो यस अनुज, uh, रचना, यस, uh, गुलाम, यस बच्चा आप सबका आंसर तो ये क्या होगा, A will be your correct answer, right. Now next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है? In humans the volume of blood pumped out by each ventricle per minute is. Question ढंग से बेटा समझना, पढ़ना, देन आंसर करना। क्या पूछा है कि जो आपका वॉल्यूम ऑफ ब्लड है जो आपके वेंट्रिकल पर मिनट करते हैं उसको आप क्या बोलते हो, उसको आप कौन सी वैल्यू बोलते हो? तो कौन सी वैल्यू बोलते हो बेटा आप इसे? कितना होता है ये?
इसके लिए तो एक फॉर्मूला भी है आपका, राइट? आपके एनसीईआरटी में एक फॉर्मूला भी है आपका। हमने क्वेश्चन अच्छे से पढ़ा नहीं लगता है, राइट? क्या है बेटा आपका, ये किसकी बात कर रहा है? That is called as the cardiac output. ये आप किसकी बात कर रहे हो? कार्डियक आउटपुट की बात कर रहे हो। तो कार्डियक आउटपुट को आप कैसे कैलकुलेट करते हो? Heart rate into the stroke volume, कि आपका जो वेंट्रिकल है वो एक बार में कितने ब्लड को पंप कर रहा है, that is the stroke volume, right? तो जब आप हार्ट रेट को स्ट्रोक वॉल्यूम के साथ मल्टीप्लाई करते हो तो आपको क्या मिलता है बेटा? आपका कार्डियक आउटपुट मिलता है। तो हार्ट रेट हम सबको पता है कितनी है, 70 टू 72 है आपकी। और अगर आप अपने स्ट्रोक वॉल्यूम की बात करो तो वो कितना होता है, 70 होता है, राइट? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, that will be of 5 litre, ठीक है। उसने क्या पूछा था बेटा कि वेंट्रिकल एक मिनट में कितने ब्लड को पंप करेगा, तो उसको आप इस फॉर्मूले की हेल्प से अपना कैलकुलेट करोगे। हार्ट रेट 70 टू 72 लेके चलोगे और स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है आपका, 70 एमएल होता है। एनसीईआरटी में केवल इस चैप्टर में यही एक थ्योरेटिकल आपका क्वेश्चन है, राइट? तो ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये फॉर्मूला याद रखना है हम सबको। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपसे क्या पूछा है बेटा आपका यहाँ पे, tunica externa is composed of. जो बेटा आपकी blood vessels है, blood vessels की आपकी थ्री कवरिंग्स होती है, ट्यूनिका एक्सटर्ना होती है, ट्यूनिका मीडिया होती है और ट्यूनिका इंटरना होती है, राइट? तो आपको किसके रिगार्डिंग पूछा है कि आपकी जो ट्यूनिका एक्सटर्ना है उसमें क्या प्रेजेंट होगा? वहां आपके कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट होंगे, वहां आपके एंडोथीलियम होगा, ग्लाइकोप्रोटीन होगा या फिर स्मूथ मसल्स होंगी। क्या होना चाहिए बेटा यहाँ पे हमारा, आपकी जो ट्यूनिका एक्सटर्ना है वहां पे क्या होना चाहिए? देखो इसीलिए हमने आपको हिंट पे दे दिया, तीन लेयर्स आपको एक साथ बताई, tunica externa, tunica media and tunica interna. तो बेटा कहीं भी अगर आप मिडिल लेयर की बात कर रहे हो, अगर आप मीडिया की बात कर रहे हो तो that means उसमें स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होगा। अगर आप इनर लेयर की बात कर रहे हो तो that means वहां पे आपकी एपिथेलियम होगी, वहां पे आपकी एंडोथीलियम होगी, राइट? और आप अगर ट्यूनिका एक्सटर्ना की बात करो, यस टी आर फेलोज, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगर आप ट्यूनिका एक्सटर्ना की बात करो तो वहां पे क्या प्रेजेंट होगा बच्चे, आपके कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बहुत ज्यादा हम इसमें आपका कंफ्यूज होते हैं। Complete stoppage of heart beat is known as, कि आपका हार्ट बीट बिल्कुल बंद हो गई है, इसको आप कौन सी कंडीशन बोलोगे, कौन सी डिजीज बोलोगे? बहुत इजी क्वेश्चन है और डेली लाइफ से रिलेटेड भी है आपके।
तीन टर्म्स है जिसमें बहुत कंफ्यूजन होता है, heart failure, cardiac arrest and heart attack, right? तो अगर आपकी हार्ट बीट का कंप्लीट स्टॉपेज हो जाए, हार्ट बीट निकल, अ, बननी बिल्कुल बंद हो जाए, तो उसको क्या बोलोगे? यस प्रिया, यस बच्चा, बिल्कुल सही है आपका आंसर। क्या होगा आपका यहाँ पे answer? B will be your correct answer. इसको आप क्या बोलते हो? That is called as the cardiac arrest. Yes tech, क्या होगा आपका? इसको आप क्या बोलोगे? That is called as the cardiac arrest. Heart failure का मतलब क्या है बच्चा? कि ventricle are unable to pumping the blood. Heart failure में आपका वेंट्रिकल ब्लड को पंप नहीं कर पाता है, राइट? नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चा आपका यहाँ पे, strength of ventricular contraction increases when SA node is stimulated by. सबको पता होगा बेटा कि जो आपका एसए नोड है that is the pacemaker of the heart, जो क्या करता है, इंपल्सेस को क्रिएट एंड मेंटेन करता है। तो आपका जो ये एसए नोड है इसको हमारी नर्वस सिस्टम में कौन से नर्व फाइबर कंट्रोल करेंगे? इसको वेगस नर्व करेगी, पैरासिम्पैथेटिक करेगी, सिंपैथेटिक करेगी या ऑल ऑफ दीज होगा? जो आपके एसए नोड का जो काम है, जो इंपल्स का फॉर्मेशन और उनका मेंटेनेंस है, वो इसमें से कौन करने वाला है बेटा? कौन करेगा बेटा आपका यहाँ पे? That is perform by the sympathetic nerves. ये कौन करेगा? Sympathetic nerve. हमेशा याद रखना सिंपैथेटिक नर्व क्या करता है? एक्टिविटी को इंक्रीज करता है, वाइल पैरासिम्पैथेटिक क्या करता है? डिक्रीज करता है। दोनों एक दूसरे के अपोजिट वर्क करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा बेटा आपका? सिंपैथेटिक नर्व होगा, ठीक है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है बेटा आपको यहाँ पे? If 1 liter of blood is drawn out of 5 liter from the body of man, how much blood would be left by the next day? आपने क्या बोला कि आप क्या निकाल रहे हो बॉडी से? 5 लीटर ब्लड को निकाल रहे हो। अब नेक्स्ट डे आपकी बॉडी में कितना ब्लड होगा? तो ये तो नॉर्मल क्वेश्चन है, लाइक राइट आपका ये तो जनरल नॉलेज से भी रिलेटेड क्वेश्चन हो गया कि अगर आप 5 लीटर ब्लड को निकाल रहे हो तो नेक्स्ट डे कितना ब्लड आपके पास बचेगा। ओके, सबका अलग-अलग आंसर है। यस अनुज, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है बेटा। कितना होगा? 5 लीटर होगा। बेटा आपने पढ़ा होगा ना, ब्लड सेल्स क्या कर लेती है, खुद को रीजनरेट कर देती है। जितना लूज हुआ है उतना वापस रीजनरेट भी तो हो जाता है। अगर कम होता ब्लड तो फिर आप ब्लड डोनेशन क्यों करते? अगर ब्लड डोनेट करने से हमारी बॉडी में ब्लड कम हो जाता है तो हम ब्लड डोनेशन क्यों करेंगे? तो ये थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल है ना, लॉजिकल बेस्ड है कि अगर आप 5 लीटर ब्लड निकाल रहे हो तो 5 लीटर अगेन नेक्स्ट डे होगा, वो वापस से क्या हो जाएगा, रीजनरेट हो जाएगा। यस कविता, क्या होगा बच्चा आपका? A will be your correct answer, ठीक है।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्या बोला है बेटा आपने यहाँ पे? Fastest distribution of some injectable material और medicine with no risk of any kind can be achieved by injecting it into the. Simple language में अगर हम आपको क्वेश्चन समझाएँ तो क्या बोला है कि जो आप, अ, इंजेक्शंस लेते हो, जब आप मेडिसिन इंजेक्शंस के थ्रू लेते हो तो आप उनको कहाँ लगाते हो? आप उन्हें वेन्स में लगाते हो, आप उन्हें आर्टरीज में लगाते हो, मसल्स में लगाते हो या lymph वेसल्स में लगाते हो? किस में प्रेफर करते हो? राइट right, ये क्वेश्चन को हमने सिंपल लैंग्वेज में समझा दिया कि इंजेक्शंस बेसिकली आप कौन सी जगह पे लोगे? वेन्स में लोगे, आर्टरीज में लोगे, मसल्स में लोगे या lymph वेसल्स में लोगे? ओके, चलो हम बता देते हैं यहाँ पे क्या होगा बेटा, आपका आंसर क्या होगा? वेन्स होगा। आपने सुना भी होगा, यस कविता, यस प्रिया, आपने सुना होगा बेटा, आपके जो इंजेक्शंस होते हैं उनको आप ये टर्म देते हो, आप उन्हें क्या बोलते हो? इंट्रावेनस इंजेक्शन बोलते हो, राइट? आप उन्हें क्या बोलते हो? इंट्रावेनस इंजेक्शन बोलते हो। दैट मींस आप उनको कहाँ दे रहे हो बेटा? वेन्स में दे रहे हो। यस टैक, यस अनुज, क्या होगा आपका? B will be your correct answer. कहाँ देते हैं हम इंजेक्शंस? वेन्स को देते हैं ताकि वो उसको हार्ट में ले जाए एंड देन वो उसको पूरी बॉडी में सप्लाई करे, राइट? नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्या पूछा है क्वेश्चन में? Pace setter in the heart is called as. आपके हार्ट में दो चीजें हैं बेटा, एक है पेस मेकर और दूसरा है पेस सेटर। तो आपने पूछा है कि पेस सेटर आप किसको बोलोगे? एवी नोड को बोलोगे, एसए नोड को बोलोगे, पुरकिंजे फाइबर्स को बोलोगे या बंडल ऑफ हिस को बोलोगे? पेस सेटर बोला है बेटा, क्वेश्चन में पेस सेटर पूछा गया है बच्चा। ओके, सबका अलग अलग आंसर है इसमें। देखो बेटा, आपका जो एसए नोड है, एसए नोड को आप क्या बोलते हो? That is the pacemaker of the heart. ये क्या करता है? हमारी बॉडी में इंपल्सेस को क्रिएट करता है एज वेल एज मेंटेन करता है। कोई बात नहीं, यहाँ कंफ्यूजन चलेगा, neet में नहीं होना है, राइट? एंड अगर आप एवी नोड को बात करो तो एवी नोड क्या है बच्चा आपका? पेस सेटर ऑफ हार्ट है। क्यों बोला है आपने एवी नोड को पेस सेटर ऑफ हार्ट? क्योंकि ये क्या करता है बेटा आपका डिले करता है 0.1 सेकेंड का। ये क्या करता है, जब आपका एट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड आ रहा है तो ब्लड कंप्लीटली वेंट्रिकल में फिल्ड हो जाए तो इसके लिए 0.1 सेकेंड का क्या करेगा, डिले करेगा। दैट्स वाई इसको आपने क्या बोला है, पेस सेटर बोला है। सो यस अनुज, प्रिया, कविता, टैक, यस बच्चा आप सबका आंसर अब बिल्कुल करेक्ट है। क्या होगा आपका? A will be your correct answer, ठीक है।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन कैसा है हमारा फेवरेट टाइप का question, right? Assertion and reason question. Assertion की बात करें, क्या बोला है बेटा आपको? Heart of fish contain only deoxygenated blood. Reason आपने क्या बोला? Oxygenated blood do not return back to the heart in the fishes. तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या होना चाहिए? यहाँ ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा? ओके, व्हाट अबाउट अदर्स बेटा, बाकी का आंसर क्या है? ओके, मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने सी आंसर किया है, पक्का? एजर्शन इज रॉन्ग बेटा। आपकी जो फिशेस होती है, फिशेस के हार्ट में क्या है, वो कैसा है आपका? टू चैम्बर्ड हार्ट है ना, उसमें वन एट्रियम है, वन वेंट्रिकल है। तो जो फिशेस का हार्ट होगा उसमें आपका ब्लड आएगा, उसमें आपका कैसा ब्लड आएगा? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा। देन वो ब्लड वहां से कहाँ जाएगा बेटा? गिल्स में जाएगा फॉर द प्यूरिफिकेशन। वो कहाँ, <coughs> वो कहाँ जाएगा? आपके प्यूरिफिकेशन के लिए जाएगा। देन वहां वो प्यूरिफाई होके डायरेक्टली किस में चला जाएगा? आपके सेल्स एंड टिश्यू में चला जाएगा। बेटा हाउ सी इज करेक्ट? क्या आपके फिशेस में जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है क्या वो वापस आता है? क्या आपकी जो फिशेस है बेटा उनके हार्ट में क्या ऑक्सीजनेटेड ब्लड वापस आएगा? उसके पास तो केवल दो चैम्बर है, उसके पास तो एक एट्रियम है, एक वेंट्रिकल है। अगर आप सी को करेक्ट बोल रहे हो दैट मींस आपका रीजन इनकरेक्ट है यहाँ पे। तो क्या ऐसा होगा? क्या होना चाहिए अब आंसर? ए होना चाहिए, सी होना चाहिए? चलो अब बताओ आप, हमें क्या करना है? हमारे कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग करने केवल, राइट? तो क्या होना चाहिए आंसर? ए होना चाहिए, सी होना चाहिए? फिशेस में क्या पढ़ा होगा बेटा आपने? टू चैम्बर हार्ट पढ़ा होगा, राइट? तो आपका एक एट्रियम है, एक वेंट्रिकल है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड को वापस आने के लिए सपोज अगर आप यहाँ पे बात करो बेटा अपना, आपने क्या बोला कि जो आपकी फिश है, फिश में केवल क्या प्रेजेंट है बेटा आपका यहाँ पे टू चैम्बर हार्ट है। एक को आपने क्या बोला एट्रियम है, दूसरे को आपने क्या बोला वेंट्रिकल है। तो क्या होगा, जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा वो किस में आएगा? आपके एट्रियम में आएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या आ रहा है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है।
अब वो एट्रियम से किसमें जाएगा बेटा? आपके वेंट्रिकल में जाएगा, राइट। अब जो आपका ब्लड है वो वेंट्रिकल से किसमें जाएगा बेटा? आपके गिल्स में जाएगा, क्योंकि जो फिश है उसमें रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या है? आपके गिल्स है। तो वो ब्लड किसमें जाएगा? गिल्स में जाएगा, जिसमें वहाँ पे प्यूरिफिकेशन होगा, ब्लड में oxygen आएगा। अब इसके पास ऐसा मैकेनिज्म तो नहीं है कि वापस एट्रियम में ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ सके, इसके पास तो केवल एक एट्रिया है, एक वेंट्रिकल है। अगर इसके पास दो एट्रियम होते तो क्या होता, ब्लड वापस किस पे आ सकता था? आपके हार्ट में आ सकता था, बट इसके पास तो केवल एक ही एट्रियम है जो केवल डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले पा रहा है। तो ये ब्लड गिल्स से सीधे किस में चला जाएगा? आपके बॉडी सेल्स में चला जाएगा। ये किस में चला जाएगा? आपके टिश्यूज में चला जाएगा। जैसे अगर आप एम्फीबियंस की बात करो, अगर आप फ्रॉग की बात करो, तो फ्रॉग में आपके दो एट्रियम होते हैं, वन वेंट्रिकल होता है, राइट। फ्रॉग का हार्ट थ्री चैम्बर्ड है, वहाँ पे टू एट्रियम है, वन वेंट्रिकल है। तो वहाँ पे क्या होगा कि आपका पहले एट्रियम में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा, फिर वो वेंट्रिकल में जाएगा, फिर वेंट्रिकल से वो गिल्स में या फिर लंग्स में जाएगा, फिर वापस से जो ब्लड है वो किसमें आएगा? एट्रियम में आएगा, क्योंकि वहाँ दो एट्रियम है, right atrium and left atrium. Then वहाँ पे वेंट्रिकल में क्या होगी? मिक्सिंग ऑफ ब्लड होगा, ठीक है। सो अभी समझ आया कि ए को हमने क्यों करेक्ट कहा है बेटा, क्योंकि इसके पास केवल एक एट्रियम और एक वेंट्रिकल है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा आपका? A will be your correct answer. ऐसे ही हमें कॉन्सेप्ट को समझना है क्वेश्चन को सॉल्व करते करते, राइट। चलो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्या बोला है बेटा आपने यहाँ पे? एजर्शन में आपने बोला heart valves resemble the swing doors in action. Reason आपने क्या बोला? Valves are present in the heart chamber at the opening of the heart into the large arteries and the veins. Assertion में आपने क्या बोला है बेटा कि जो आपके हार्ट वॉल्व्स है वो आपका किसको रिप्रेजेंट करेगा? स्विंग डोर्स को रिप्रेजेंट करेगा। स्विंग डोर्स तो पता होंगे ना, जो बीच में से ओपन होते हैं, राइट, तो वो उसको रिजेंबल करेगा। एंड आपने बोला है कि ये जो वॉल्व्स है ये कहाँ प्रेजेंट होंगे? At the opening of the large arteries and the veins. तो यहाँ हमारा क्या आंसर होना चाहिए बच्चा? यहाँ पे क्या होना चाहिए हमारा आंसर? ओके, आपके अकॉर्डिंग ए, ओके ए, एंड और किसी का आंसर? चलो इसको समझते हैं बेटा एक बार क्वेश्चन को। आपने क्या बोला कि हार्ट वॉल्व किसको रिजेंबल कर रहे हैं? स्विंग डोर को कर रहे हैं। जो पहले के टाइम पे होते थे ना, डोर्स होते थे जो कैसे ओपन होते थे, एक इस साइड पार्टीशन होता था, एक इस साइड पार्टीशन होता था, तो हम उन डोर की बात कर रहे हैं। तो ये बिल्कुल सही है कि आपके उनको रिजेंबल करेंगे।
रीजन आपने क्या बोला कि जो आपके वॉल्स है वो कहाँ प्रेजेंट होंगे, लार्ज आर्टरीज में प्रेजेंट होंगे, बिल्कुल सही है। आपके systemic artery and pulmonary artery वहां पे वॉल प्रेजेंट होगा, एज वेल एज कहाँ प्रेजेंट होगा, आपकी वेन्स में वॉल प्रेजेंट होगा, ये भी क्या है, बिल्कुल सही है। तो आपका एजर्शन एंड रीजन दोनों ही क्या है बच्चा आपका यहाँ पे करेक्ट है। बट ये क्या आपका एजर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है? क्या ये बता रहा है कि हार्ट में जो आपने स्विंग डोर बोला है वो क्यों है? क्या आपने इस चीज को एक्सप्लेन किया है यहाँ पे? आपको ए और बी में सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है ना, हमें दोनों करेक्ट लगता है लेकिन हमें एक्सप्लेनेशन में दिक्कत आता है। तो ये करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहा है बच्चा, दोनों क्या कर रहा है, अलग-अलग पॉइंट्स को डिस्क्राइब कर रहा है बट एक दूसरे को जस्टिफाई नहीं कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा आपका, B will be your correct answer. हमेशा जब भी एजर्शन रीजन क्वेश्चन सॉल्व करो बेटा तो रीजन हमेशा देखो कि क्या एजर्शन को एक्सप्लेन कर रहा है, क्या वहां पे कोई भी एक ऐसा पॉइंट है जो एजर्शन से रिलेटेड है, ठीक है। यस बच्चा, सो यस अनुज एंड, uh, अबरार बेटा क्या होगा आपका, B will be your correct answer. Now next question क्या आपका बेटा, एजर्शन दिया है blood pressure is arterial blood pressure, reason आपने क्या दिया, it is measured by the sphygmomanometer. अब ये क्वेश्चन तो कोई रॉन्ग नहीं कर सकता बिकॉज बहुत छोटी क्लासेस से आप ऐसे क्वेश्चंस पढ़ रहे हो, राइट। आपने कहा है कि जो ब्लड प्रेशर है वो किसके रिस्पेक्टिव होता है, आपकी आर्टरीज के रिलेटेड होता है, एंड इसको आप किसके हेल्प से मेजर कर सकते हो, स्फिग्मोमैनोमीटर की हेल्प से आप इसको मेजर कर सकते हो। तो क्या होना चाहिए बच्चा वाला आंसर यहाँ पे? चलो एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं हम। क्या दिया बेटा आपके एसर्शन में कि आपका, क्या दिया एसर्शन में बेटा कि जो आपका ब्लड प्रेशर है वो आपका कौन सा प्रेशर है, आपका, अ, आर्टरीज का प्रेशर है, ठीक है। वो किससे रिलेटेड है, आर्टरी से। ये तो बिल्कुल सही है कि आप बेसिकली, अ, बेसिकली प्रेशर कहाँ से लेते हो, आर्टरी का लेते हो, क्योंकि उसका ल्यूमेन क्या होता है आपका स्मॉल होता है एंड वहां पे ज्यादा प्रेशर से ब्लड फ्लो करेगा, तो ये तो बिल्कुल सही है। यस बच्चा, yes, top allround Anuj take, अब आंसर सही है। आपने रीजन क्या बोला है कि आप इसको किससे मेजर कर रहे हो, स्फिग्मोमैनोमीटर से कर रहे हो, तो ये भी क्या है बच्चा आपका बिल्कुल सही है। ये आपका इंस्ट्रूमेंट है जिसकी हेल्प से हम ब्लड प्रेशर को मेंटेन आपका, अ, मेजर कर सकते हैं, राइट। तो दोनों करेक्ट है, बट अगेन एक्सप्लेनेशन की बात करो तो दैट इज नॉट करेक्ट, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपने एजर्शन में क्या बोला है, prothrombinase enzyme acts as anti heparin. Reason आपने क्या बोला, heparin prevents the coagulation of blood in the blood vessels. तो आपने यहाँ पे कौन सा एंजाइम लिया है बच्चा आपका, प्रोथ्रोम्बिनेज एंजाइम लिया है। आपने कहा ये एंटी हेपारिन की तरह एक्ट करेगा।
और आपने कहा है रीजन में कि heparin will prevent the coagulation of blood in the blood vessels, तो यहाँ क्या होना चाहिए हमारा आंसर? कविता कहाँ गए? कविता काफी टाइम से आंसर नहीं कर रहे हैं, ऐसा क्यों? बेटा ई तो ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास यार। ओके, बी ऑप्शन है, डी ऑप्शन है, अच्छा ठीक है, ए है, चलो टॉप ऑलराउंड का आंसर ए है। चलो क्वेश्चन देख ले अपन एक बार, क्या बोला है बच्चा आपका यहाँ पे, जो प्रोथ्रोम्बिनेज एंजाइम है वो क्या करेगा, एंटी हिपैरिन की तरह एक्ट करेगा। बिल्कुल सही है ना बच्चा आपका यहाँ पे कि जो प्रोथ्रोम्बिनेज है, यस थ्रोम्बोकाइनेज एंजाइम, जो आपका प्रोथ्रोम्बिनेज है वो क्या करता है, आपका क्लॉटिंग में हेल्प करता है ना। ये किसमें हेल्प करेगा, क्लॉटिंग ऑफ ब्लड में हेल्प करेगा। आज अगर आप एंटी हिपैरिन की बात करो, हिपैरिन का काम क्या है, कोएगुलेशन ऑफ ब्लड को प्रिवेंट करना। हिपैरिन क्या करता है, क्लॉटिंग को प्रिवेंट करता है। तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट काम कर रहे हैं ना, तो एजर्शन तो बिल्कुल करेक्ट है। रीजन आपने क्या दिया कि जो हिपैरिन है ये क्या करता है, आपका blood vessels में क्लॉटिंग को प्रिवेंट करता है। ये भी बिल्कुल करेक्ट है कि जो हमारी blood vessels है उसमें नेचुरली क्या प्रेजेंट होता है, हिपैरिन प्रेजेंट होता है, जो कोएगुलेशन को प्रिवेंट करता है। कहाँ से सिक्रेट होता है, मास्ट सेल से रिलीज होता है, राइट। सो यस, आपका आंसर क्या होगा अब आपका, B will be your correct answer. दोनों ही करेक्ट है but both are not correct explanation, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है आपको यहाँ पे, dub is a long and sharp sound. Reason आपने क्या बोला, it is caused by the closing of atrioventricular valves. आपको पता है बेटा आपके हार्ट में दो तरीके के साउंड प्रोड्यूस होते हैं, लब एंड डब, राइट। तो आपने कहा है कि डब कैसा साउंड है बच्चा आपका, लॉन्ग एंड शार्प साउंड है। तो क्या करेक्ट है आपका यहाँ पे? लास्ट क्वेश्चन में आंसर ए होगा। नहीं बच्चा ए नहीं हो सकता बिकॉज वो रीजन आपका एक्सप्लेनेशन, एजर्शन को एक्सप्लेन नहीं कर रहा है ना, वहां आपने प्रॉपर लिखा नहीं है ना। वो तो हम एक्सप्लेन करते हुए बोल रहे हैं कि प्रोथ्रोम्बिनेज क्या कर रहा है आपका, क्लॉटिंग कर रहा है, बट वहां पे इस चीज को आपका, अ, रीजन में नहीं बताया गया है प्रोथ्रोम्बिनेज के रिगार्डिंग, राइट।
चलो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। आपने बोला बेटा आपके हार्ट में दो तरीके के साउंड प्रेजेंट है, लब और डब साउंड प्रेजेंट है, ठीक है। आपने कहा कि जो डब है वो कैसा साउंड है, लॉन्ग एंड शार्प साउंड है। ये क्या है बच्चा, रॉन्ग है। जो डब है वो तो कैसा होता है, शॉर्ट होता है। आपका लॉन्ग एंड शार्प साउंड कौन सा होता है, आपका लब होता है, राइट। ये किसका होता है, आपका लब का होता है। एंड सेकेंड आपने बोला यस, ये किससे आपका होता है, by the closure of the semilunar valve. आपके जब एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व बंद होते हैं तब तो आपको क्या सुनाई देता है, लब साउंड सुनाई देता है। सो यस अनुज एंड अबरार बेटा, यस आप सबका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्या होगा आपका, D one will be your correct answer. Assertion and reason दोनों ही क्या है बच्चा आपके यहाँ पे रॉन्ग है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपको क्या पूछा है बेटा आपका यहाँ पे, bundle of His is a network of. आपने बेटा नोडल टिश्यूज पढ़े होंगे, यस श्रीमयी बच्चा, पहले के लिए आपका बिल्कुल करेक्ट है, डी करेक्ट होगा। तो आपने बेटा अपने नोडल टिश्यूज पढ़े होंगे, SA node, AV node, bundle of His and Purkinje fibres पढ़ा होगा। तो आपको किसके रिगार्डिंग पूछा है, आपके बंडल ऑफ हिज के रिगार्डिंग पूछा है। तो क्या होना चाहिए यहाँ पे हमारा आंसर, क्या होना चाहिए यहाँ पे आंसर हमारा? Okay, so yes, top allround Anuj, Shreemayi, Anuj, Kavita, yes बच्चा आप सबका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्या होगा बेटा आपका यहाँ पे, they are the muscle fibres जो कहाँ प्रेजेंट होंगे, वेंट्रिकल की वॉल में प्रेजेंट होंगे, आपके वेंट्रिकुलर सेप्टम में प्रेजेंट होंगे, राइट। सो आपका क्या होगा, यस अबरार, क्या होगा बेटा आपका यहाँ पे, B will be your correct answer, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपने क्या बोला बेटा आपका यहाँ पे, if a person is losing blood continuously due to injury then what will be the effect on his pulse and BP initially. आपने क्या बोला कि कोई पर्सन को क्या हो रहा है बेटा आपका यहाँ पे ब्लड कंटिन्यूअसली लूज हो रहा है, तो बेसिकली उसके पल्स और ब्लड प्रेशर पे क्या असर पड़ेगा। हाय अलाहाबादी, आज आप लेट हो क्लास में, राइट? ओके, अबरार का आंसर है pulse will fall and BP will rise. Okay, Allahabadi का है both pulse and BP will rise. Anuj का है pulse will rise and BP will fall. Okay, चलो देख लेते हैं क्या होगा बच्चा आपका यहाँ पे। D will be your correct answer. क्या होगा? पल्स तो आपकी बढ़ेगी बट ब्लड प्रेशर क्या होगा? कम होगा। ऐसा क्यों होगा बच्चा? पल्स क्यों इंक्रीज होगी आपकी? बिकॉज आपका क्या हो रहा है, कट लगा है ना, तो ब्लड फ्लो हो रहा है। अब उस ब्लड को कंपनसेट करने के लिए हार्ट क्या करेगा? जल्दी जल्दी बीट करेगा ना, ताकि जो सेल्स है वहां तक आपका ब्लड पहुंच पाए। इसके पीछे यही तो रीजन होगा कि आपका कट लगा है, ब्लड फ्लो हो रहा है, तो हार्ट का काम तो क्या है, पंपिंग ऑफ द ब्लड है। तो वो क्या करेगा, जल्दी जल्दी आपका बीट करेगा, जल्दी जल्दी पंप करेगा, ताकि जो सेल्स है वहां तक ब्लड पहुंच पाए। तो हम सबको पता है कि पल्स क्या होती है, बेसिकली वही हार्ट बीट का आपका एक रेट है। तो पल्स क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, और ब्लड प्रेशर क्या हो जाएगा बच्चा आपका, डिक्रीज हो जाएगा। ठीक है, तीन बजे हो गई थी बेटा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है बच्चा आपको यहाँ पे, if due to some injury the chordae tendineae of the tricuspid valve of human heart is partially non-functional, what will be the immediate effect? आपसे क्या पूछा गया है बेटा कि अगर आपके ट्राइकस्पिड वॉल्व के कॉर्डी टेंडिनी आपके डैमेज हो जाए, पार्शियली नॉन फंक्शनल हो जाए, तो ये जो चार ऑप्शंस दिए इनमें से कौन सा आपका हो सकता है, कौन सा इमीडिएट इफेक्ट होगा? दोनों साथ में आते हो क्या, जजील और अलाहाबादी? डेली क्लास होती है बेटा आप लोगों की। ओके, आपने क्या बोला है इसका answer? D will be your correct answer. अच्छा ठीक है, चलो देख लेते हैं बेटा आपने किसकी बात करी है, ट्राइकस्पिड वॉल्व की बात करी है। तो जो ट्राइकस्पिड वॉल्व है वो किसके बीच में प्रेजेंट होगा, right atrium and right ventricle के बीच में प्रेजेंट होगा। लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में तो क्या प्रेजेंट होता है, बाइकस्पिड वॉल्व प्रेजेंट होता है, या मिट्रल वॉल्व जिसको आप बोलते हो उनके बीच में तो वो प्रेजेंट होगा, राइट। तो अगर आपके ट्राइकस्पिड वॉल्व के कॉर्डिनी, कॉर्डी टेंडिनी आपके डैमेज हो रहे तो इनमें से क्या होगा, जो आपका ब्लड फ्लो है पल्मोनरी आर्टरी में वो क्या हो जाएगा बच्चा आपका, रिड्यूस हो जाएगा। बिकॉज क्या होगा, बैक फ्लो ऑफ ब्लड होगा राइट वेंट्रिकल से राइट एट्रियम में, तो पल्मोनरी आर्टरी में ज्यादा ब्लड नहीं जा पाएगा। तो आपको वॉल्व ध्यान रखने हैं बच्चा कि आपके, अ, राइट और, और right atrium and right ventricle के बीच में कौन सा वॉल्व है, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में कौन सा वॉल्व है, पल्मोनरी आर्टरी में कौन सा वॉल्व है और सिस्टमिक आर्टरी में कौन सा वॉल्व है। आपको ये सारे वॉल्व ध्यान रखने पड़ेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपने क्या बोला है, what will happen when the pacemaker become non functional. अगर आपका pacemaker of heart non functional हो जाए तो क्या होगा? पेसमेकर ऑफ हार्ट अब तो हम सबको पता है कि कौन सा है आपका, that is the SA node. तो अगर आपका एसए नोड नॉन फंक्शनल हो जाए तो इसमें से कौन सा इफेक्ट आपका शो होगा?
Okay, so yes, Allahabadi, Anuj, top allround, आप सबका आंसर बिल्कुल करेक्ट है कि जो आपकी कार्डियक मसल्स है, यस कविता, जो आपकी कार्डियक मसल्स है वो आपकी साइमल्टेनियसली कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पाएगी, कोऑर्डिनेटेड मैनर में आपका कॉन्ट्रैक्शन नहीं होगा, ठीक है। सो आपका आंसर क्या हो जाएगा? B one will be your correct answer. Now next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया आपको यहाँ पे? In a standard ECG, which one of the following alphabet is the correct representation of the respective activity of the human heart? ये क्या दिया है बेटा आपको यहाँ पे? P दिया है कि P is the depolarization of the atria, ठीक है। A ऑप्शन क्या है आपका? P के रिगार्डिंग है, वो वहां पे आपका थोड़ा सा वो हो गया है, ओवरलैप कर गया है, ठीक है। तो A में क्या लिखा आपका? That is related to the P wave. तो यहाँ पे क्या होना चाहिए हमारा आंसर? ईसीजी तो सबको पता होगा कि आपकी कुछ वेव्स प्रेजेंट होती है, P Q R S T waves होती है, राइट। तो क्या होना चाहिए? Yes, yes, top all round, Allahabadi, Jazeel, Anuj, yes बच्चा आप सबका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्या होगा आपका? पी वेव क्या शो करेगी? Depolarization of atria. Yes Kavita. R wave किसको शो करती है बेटा आपका? That is also depolarization of ventricle. S क्या है? स्टार्ट ऑफ सिस्टोल नहीं है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है, वहां तो सिस्टोल एंड हो रहा है। और टी क्या है? That is the, uh, starting of the diastole, right. तो आपको ईसीजी तो बहुत अच्छे से याद करना है बिकॉज 23 में जो आपका क्वेश्चन था वो इसी से था, ठीक है। यस, एट्रियल डीपोलराइजेशन या फिर atrial systole. Now next question की बात करते हैं। आपको क्या दिया है बेटा? ईसीजी का डायग्राम दिया है और आपको यहाँ पे करेक्टली अपना रिप्रेजेंटेशन को बताना है। इस चैप्टर में बेटा ईसीजी बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ लेना जिसका तैयार नहीं है ईसीजी वाला पार्ट। आपको यहाँ पे बताना है कि क्या आपका करेक्टली इंटरप्रेट कर रहा है। ओके, अलाहाबादी, अनुज, सी ऑप्शन है आप लोगों के लिए।
यहाँ पे बच्चा क्या है, बेसिकली आपकी दो चीजें करेक्ट जाएगी यहाँ पे। यस, आपका जो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है, यस जजील, वो आपका क्या करता है, एक पल्स को भी आपका काउंट करता है, एज वेल एज आपका पहला क्या दिया है, peak P and P R together. आपने कहा है कि ये क्या करेगी, systolic and diastolic blood pressure होगा। तो पी तो क्या है आपका सिस्टोलिक है और आर भी क्या है आपका सिस्टोलिक है, तो ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। सेकेंड आपने क्या कहा, पीक पी क्या है, initiation of left atrial contraction. Peak P में तो क्या होगा बच्चा, दोनों की ही तो आपका होगा, राइट। एंड इसके अलावा आपने क्या बोला, T is the initiation of total cardiac contraction, ये भी क्या आपका रॉन्ग है, right. QRS complex tells about pulse, one QRS is one cycle. Yes बच्चा करेक्ट है, वन क्यूआरएस का मतलब क्या है, वन साइकिल है आपका, क्योंकि वहां पे क्या हो रहा है कि जो ब्लड है क्यूआरएस में ही आपने वन पल्स की बात क्यों करी है बेटा, क्योंकि जो आपका ब्लड है वो आपका वेंट्रिकल से तभी तो पंप होता है, क्यूआरएस में ही जब वेंट्रिकल आपके कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ब्लड किस में जाएगा, आपकी blood vessels में जाएगा, तभी हमें पल्स के बारे में पता चलेगा, राइट। सो क्या होगा, one QRS will denote one pulse, ठीक है। नेक्स्ट आपने क्या दिया है, आपका डायग्राम दिया है विद फोर चैम्बर्ड, वन टू थ्री एंड फोर बोला है। आपने क्या पूछा है क्वेश्चन में कि which label structure receive the carbon dioxide rich blood from the blood. आपको क्या बोला है बेटा कि कौन सा आपका यहाँ पे स्ट्रक्चर है A B one two three and four में से जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड मीन्स आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव करेगा, तो कौन सा चैम्बर करता है? ओके, सो यस बेटा, yes top all round Anuj, Jazeel, yes बच्चा आपका क्या होगा, C one will be your correct answer, ठीक है। पढ़ा हुआ नहीं है तब भी करेक्ट आंसर कर रहे हैं अपन। यस कविता, क्या होगा आपका, C will be your correct answer, ठीक है, कि जो आपका राइट एट्रियम है that will, uh, takes the deoxygenated blood from the body. Now next question क्या बोला है बेटा आपको यहाँ पे, which one of the following is a matching pair. आपका इसमें से मैचिंग पेयर कौन सा है बेटा, कौन सा होगा बेटा आपका इसमें से मैचिंग पेयर?
ओके, चलो क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार। आपने क्या बोला है, लब क्या आपका, that is the sharp closure of the AV valves at the beginning of the ventricular systole. बिल्कुल सही है, जब आपका वेंट्रिकल में कॉन्ट्रेक्शन स्टार्ट होता है तो बेसिकली आपका कौन सा साउंड प्रोड्यूस होगा, फर्स्ट हार्ट साउंड, जो कौन सा है बच्चा आपका, लब है, राइट। सेकंड आपने क्या बोला, डब क्या है आपका, सडन ओपनिंग। तो बेटा हमेशा याद रखना जो आपके साउंड्स प्रोड्यूस होंगे वो हमेशा क्लोजिंग में आपके सुनाई देंगे, राइट। तो आपका जो डब है वो कब सुनाई देगा, by the closure of the semilunar valve. तो ये तो रॉन्ग हो गया। थर्ड आपने बोला pulsation of radial artery valves in the blood vessel, ये भी क्या है, रॉन्ग है। आपके जो आर्टरी है केवल आपकी लार्ज आर्टरी में क्या प्रेजेंट होते हैं बेटा, आपके वॉल्व्स प्रेजेंट होते हैं, जो पल्मोनरी आर्टरी और सिस्टमिक आर्टरी है, राइट। एंड फोर्थ आपने बोला Purkinje fibre initiation of the heart beat, ये भी क्या है, रॉन्ग है। ये तो किसकी वजह से हो रहा है, ऐसे नोड की वजह से हो रहा है, राइट। सो आपका क्या होगा यहाँ पे, A will be your correct answer, ठीक है। कोई बात नहीं बेटा, अब अच्छे से तैयार कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है बेटा आपको यहाँ पे, mother foetus RH blood type incompatibility disorder can occur if the mother is dash and her foetus is dash. तो ये तो बच्चा आपकी केवल एनसीईआरटी में एक जगह पे आपका ये टॉपिक दिया है, that is the erythroblastosis fetalis, right. ये जो डिसऑर्डर है वो किसकी बात कर रहे हैं आपको यहाँ पे, that is your erythroblastosis fetalis. तो यहाँ पे क्या होना चाहिए हमारा आंसर, किसकी बात की है, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस की बात की है। जजील, टॉप ऑलराउंड, अलाहाबादी, अनुज, कविता, आप सबके अकॉर्डिंग क्या है बेटा आपका यहाँ पे, C is your correct answer. चलो यस, सबका आंसर करेक्ट है। यहाँ पे क्या होगा आपका, सी करेक्ट होगा। मदर कैसी होगी, आर एच नेगेटिव होगी, और जो इन्फेंट है वो कैसा होगा आपका, आर एच पॉजिटिव होगा, जो किसमें रिजल्ट करेगा आपका, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस पे रिजल्ट करेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपका यहाँ पे क्या पूछा है, a drop of each of the following is placed separately on four slides, which of them will not coagulate. ये प्रीवियस ईयर का भी क्वेश्चन है बच्चा आपके, ये neet में प्रीवियस ईयर में भी पूछा गया है कि अगर आप स्लाइड में फोर आप ड्रॉप्स ले रहे हो तो इसमें से कौन सा कोएगुलेट नहीं करेगा। Yes, very famous question, that is erythroblastosis fetalis, right. तो यहाँ पे क्या होना चाहिए हमारा आंसर, कौन सा ब्लड है, कौन सा सैंपल है जो आपका कोएगुलेट नहीं करेगा।
यस अबरार, यस बच्चा, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है कि यहाँ पे कौन सा कोएगुलेट नहीं करेगा, ब्लड सीरम नहीं करेगा, क्योंकि सीरम में क्या है, यस अलाहाबादी, यस अनुज, बिकॉज आपका क्या है, सीरम में क्लॉटिंग फैक्टर एब्सेंट होता है। Yes top all round, yes Kavita, क्या होगा आपका, C will be your correct answer. जबकि आप पल्मोनरी वेन की बात करो, प्लाज्मा की बात करो, as well as lymphatic system की बात करो, सब में क्या प्रेजेंट होता है आपका, क्लॉटिंग फैक्टर प्रेजेंट होता है, राइट। यस, एरिथ्रोब्लास्टोसिस क्या करता है, सीवियर जॉन्डिस एंड एनीमिया करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है बेटा आपको यहाँ पे, which of the following statement is correct regarding the joint diastole. आपको क्या बताना है, जॉइंट डायस्टोल के रिगार्डिंग आपका करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। Yes, serum is equal to blood minus the clotting factor. So यहाँ क्या होना चाहिए हमारा आंसर, जॉइंट डायस्टोल के रिगार्डिंग यहाँ पे कौन सा सही आंसर है आपका? Yes top all round, yes Jazeel, yes Allahabadi, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है बेटा आप लोगों का कि जब जॉइंट डायस्टोल होगा तो ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व क्या रहेंगे, ओपन रहेंगे, जिसकी वजह से जो वेंट्रिकल है वो ब्लड से फिल्ड हो जाए। आपने पढ़ा होगा ना, मैक्सिमम जो ब्लड का फिलिंग होता है वो कब होता है, डायस्टोलिक कंडीशन में होता है, जब जॉइंट डायस्टोल का कंडीशन होता है, ठीक है। सो यस कविता, क्या होगा बच्चा आपका, डी करेक्ट होगा। सेमी ल्यूनार वॉल्व बेटा यहाँ पे ओपन नहीं होगा, बिकॉज अगर इस टाइम पे सेमी ल्यूनार वॉल्व होगा तो क्या हो जाएगा, बैक फ्लो ऑफ ब्लड हो जाएगा, राइट। सो क्या होगा, D will be your correct answer. Now next question क्या है बेटा आपका यहाँ पे, haemoglobin of a human foetus. ये तो बेटा दो चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन है, ब्रीदिंग एंड गैसियस एक्सचेंज से as well as body fluid and circulation से, कि जो आपका ह्यूमन फीटस का जो आपका हीमोग्लोबिन है वो एडल्ट के कंपैरिजन में कैसा होगा। तो यहाँ पे क्या होगा बेटा कि जो आपका ह्यूमन फीटस जो है वो एडल्ट के कंपैरिजन में उसमें क्या होती है, ज्यादा एफिनिटी होती है for the oxygen as compare to the adult, ठीक है। ये आपका ब्रीदिंग में भी आता है, जब आप oxygen डिसोसिएशन कर्व ड्रॉ करते हो ना तो वहां पे भी ये क्वेश्चन आता है राइट और लेफ्ट शिफ्ट में। तो याद रखना हमेशा कि आपका क्या होगा यहाँ पे, हायर एफिनिटी होगी ऑक्सीजन की in the foetus as compare to the adult, ठीक है। बस आज यहाँ सारा एरिथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिस हम डिस्कस करेंगे। यस बच्चा, एंटी रोगम आप एंटीबॉडीज दोगे।
अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? Which of the following statement best defines the artery? Artery को कौन आपका यहाँ पे प्रॉपरली एक्सप्लेन करेगा? यस, पहले के केस में करेक्ट था इलाहाबादी आपका आंसर। यहाँ पे क्या होगा बच्चों आपका आंसर? आर्टरी की डेफिनेशन क्या होनी चाहिए? Best definition of the artery जो सबके लिए एप्लीकेबल हो, सारी आर्टरीज के लिए, आइदर वो आपकी पल्मोनरी आर्टरी हो या फिर आपकी सिस्टमिक आर्टरी हो। यस, टॉप ऑल राउंड आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है बेटा। चाहे कोई भी आर्टरी हो वो सब क्या करेंगी, ब्लड को अवे ले जाएँगी फ्रॉम द हार्ट। जैसे पल्मोनरी आर्टरी क्या कर रही है, ब्लड को लेके जा रही है लंग्स तक। सिस्टमिक आर्टरी क्या कर रही है, ब्लड को लेके जा रही है ऑर्गन्स तक। जबकि वेन्स इनके जस्ट अपोजिट हैं, they will carry blood towards the heart, है ना? नो, वन ऑप्शन क्या है बेटा, it carries blood from one visceral organ to the another visceral organ. कोई बात नहीं, ठीक है। सो आपका क्या होगा यहाँ पे, C will be your correct answer. Now next question क्या दिया है बच्चा आपका यहाँ पे, what is true about the leucocytes. So leucocytes तो बेटा हम सबको पता होगा ल्यूकोसाइट किसका अनदर नेम है, that is another name for your WBCs. बेटा आर्टरी का मतलब क्या है कि वो हमेशा क्या करेगी, ब्लड को कैरी करेगी अवे फ्रॉम द हार्ट, है ना। जैसे आपकी पल्मोनरी आर्टरी है वो ब्लड को कहाँ लेके जा रही है, लंग्स में लेके जा रही है। सिस्टमिक आर्टरी है वो ब्लड को कहाँ लेके जा रही है, आपके, अ, हार्ट से कहाँ लेके जा रही है, टिश्यू तक लेके जा रही है। जबकि अगर आप वेन्स की बात करो तो वेन्स क्या करती है, इसके अपोजिट काम करती है, वो टुवर्ड्स द हार्ट ब्लड लेके आती है। जैसे आपकी क्या है, पल्मोनरी वेन है, वो आपके ब्लड को लंग्स से कहाँ लेके आएगी, हार्ट तक लेके आएगी। इसके अलावा जो आपकी वेना कावा है वो क्या करेगी, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो टिश्यू से कहाँ लेके जाएगी, हार्ट तक लेके जाएगी, ठीक है। तो अब ध्यान रखना। यस, ल्यूकोसाइट क्या है आपका, दैट इज द डब्ल्यूबीसी। तो आपका यहाँ पे क्या है, क्यों आपने यहाँ पे थर्ड ऑप्शन बोला है आप सबने, ऐसा क्यों भाई? आपकी ई न्यूक्लिएटेड तो कौन होती है बच्चा, दैट इज योर आरबीसी। आपने जब डब्ल्यूबीसी का क्लासिफिकेशन पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा होगा कि आपकी जो डब्ल्यूबीसी है सब में अलग-अलग टाइप का न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, तो सी तो बिल्कुल करेक्ट नहीं होगा, ठीक है। हाँ, अगर न्यूक्लिएटेड लिखा होता देन वो करेक्ट होता, ठीक है। आपने क्या बोला, sudden fall in number is indication of blood cancer, तो ब्लड कैंसर में डिक्रीज होगी या इंक्रीज होगी? एंड, uh, सेकंड आपने बोला प्रोड्यूस्ड इन थाइमस, तो ये तो रॉन्ग है, कहाँ प्रोड्यूस होती है, बोन मैरो में होती है, राइट। एंड फोर्थ आपने बोला they can squeeze out through the capillary wall, बिल्कुल सही है, इसको आप एक टर्म भी देते हो, डायापेडेसिस भी बोलते हो, राइट, कि ये क्या करेगा आपका, अ, ब्लड, जब भी इंफेक्शन होता है तो ये एक, अ, आर्टरी से, एक ब्लड वेसल से दूसरी ब्लड वेसल में चली जाती है, ठीक है। तो क्या होगा आपका, डी करेक्ट होगा।
बेटा आपके पास टेलीग्राम में आती है ना आपकी सेशन की पीडीएफ, आपका जो टेलीग्राम चैनल है बेटा, आपके पास, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक होगा, आप उसको ज्वाइन कर लो। आपके पास वहां पे सेशन की पीडीएफ्स भी आती है एज वेल एज आपके पास वहां पे क्वेश्चंस भी आते हैं, राइट। सो बेटा आज हमने आपके साथ बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन से रिलेटेड जो आपके डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन थे, यस वहां डी ऑप्शन था, वो हमने आपके साथ सॉल्व किए, ठीक है। आप लेट आए बेटा। बेटा पहले के सेशंस की तो सारी पीडीएफ है, चलो एक बार चेक करेंगे वापस से, ठीक है। ओके, आज नेक्स्ट क्लास में हम क्या करेंगे, कल हमारी क्लास है तो कल हम आपके बाकी चैप्टर्स को भी डिस्कस करेंगे, राइट। लोकोमोशन एंड मूवमेंट को आपका डिस्कस करेंगे, ह्यूमन फिजियो को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चंस जिसके सॉल्व नहीं हो पा रहे, डीमोटिवेट बिल्कुल मत होना बच्चा, बस यहाँ पे समझ लो कौन सा कॉन्सेप्ट वीक है, किसमें ज्यादा आपको टाइम देने की अभी जरूरत है, ठीक है। आज जाते जाते क्या करना है आप सबको, चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है। हाँ ब्रदर, वहां के लिए डी करेक्ट था बच्चा आपका, ठीक है। ओके बच्चा, thank you so much everyone.